नमस्कार दोस्तों, हमारे यूट्यूब चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज ये वीडियो आपके लिए कुछ खास होने वाली है, जो कि आप दोस्तों का, आप बहनों भाइयों का जो हमारे पास कमेंट आया है उस कमेंट की रिप्लाई मैं देने जा रहा हूं। जो कि हमारे पास एक कमेंट आया है जो रंग काट होती है, रंग काट के विषय में। अब हम उस रंग काट के विषय में विस्तार से जानेंगे किन किन भाइयों ने कमेंट किया है। पहले तो मैं उन भाइयों को धन्यवाद देना चाहता हूं और बहुत बहुत आशा करता हूं कि इसी प्रकार से आप कमेंट करते रहे और मैं आपके कमेंट की पूरी पूरी कोशिश करूंगा रिप्लाई देने की। जैसे कि सबसे पहले तो एक भाई ने कमेंट किया, भाई हाइड्रो क्या है, रंग काट क्या है, रंग काट के नाम क्या है, इनके काम क्या है, सभी के। जैसे कि मैं आपको एक बार कमेंट दिखा देता हूँ दिखा देता हूँ। एक भाई ने कहा है सबसे पहले तो भाई हाइड्रो क्या होती है, और दूसरे भाई ने कहा है भाई रंग काट क्या काम आती है, इनके नाम क्या है। इस प्रकार से कुछ तीन चार कमेंट मेरे पास हो गए थे, उस विषय में ये वीडियो बना रहा हूँ मैं। जो कि अब हम देखते हैं रंग काट के अनेक नाम है, जैसे टाइगर ब्रांड और हाइड्रो रंग काट, जैसे कि अलग अलग पैकिंग होती है। जैसे ये रंग काट है, इसी प्रकार से कुछ अलग अलग तरह की रंग काट होती है। जैसे कि ये रंग काट है अलग प्रकार की हाइड्रो ब्रांड की है। अब हम जानते हैं, देखेंगे रंग काट कौन कौन सी मिठाइयों में यूज की जाती है और लगभग आपको दिखा देते हैं कैसी यूज की जाती है और कौन कौन सी मिठाइयों में यूज की जाती है। जैसे कि सबसे फर्स्ट नंबर वन पर रसगुल्ला आता है, इसमें बहुत ही ज़्यादा रंग काट के यूज करते हैं, जो चाशनी में लगाई जाती है इसकी। और दूसरा नंबर ये खांड है, ली हमने, खांड में भी रंग काट का यूज करते हैं, जैसे साफ़ सुथरी हो जाती है। हम लड्डू बनाते हैं तो लड्डू में भी खांड का यूज करते हैं, जिससे लड्डू की चाशनी को साफ करते हैं तब हम लगाते हैं। और बर्फ़ी है, बर्फ़ी के अंदर भी हम रंग काट का यूज करते हैं, जैसे थोड़ी सफाई आती है बर्फ़ी में, इसलिए हम रंग काट का यूज करते हैं। काजू कतली है, इसके अंदर भी हम रंग काट का यूज करते हैं, इससे क्या होता है थोड़ी साफ सफाई हो जाती है बर्फ़ी की, बिल्कुल साफ सुथरी लगती है, इसलिए हम यूज करते हैं। जलेबी बनाते समय हम जलेबी की मैदा में भी रंग काट यूज करते हैं, कभी कभी चाशनी में भी यूज कर लेते हैं, इसलिए हम जलेबी के अंदर भी। पतासे के अंदर भी हम रंग काट का यूज करते हैं, जैसे कि इस प्रकार से साफ सुथरे पतासे बन जाते हैं। यदि नहीं यूज करते हैं तो इस प्रकार से बे बहुत ही भद्दे पतासे लगते हैं, इसलिए हम रंग काट का यूज करते हैं। और जैसे कि हम पेठे की मिठाई में भी रंग काट का यूज करते हैं।
इसी प्रकार से साफ़ सुथरा लगने लगता है। और मखाना है, जैसी बहुत प्रकार की मिठाई है, मखाना है, खील है, इस प्रकार से बहुत ही ज़्यादा मिठाइयाँ होती है, जैसे बहुत ही ज़्यादा मिठाइयाँ होती है। जैसे कि लगभग आपको उदाहरण दिया है, हम इन इनमें यूज़ करते हैं। और भी बहुत ज़्यादा मिठाई होती हैं, जैसे कि रंग काट यूज की जाती है, हाइड्रो जो ठेकरी वाली ठेकरी वाली हाइड्रो होती है उसको भी यूज़ करते हैं। अगर आप ठेकरी वाली हाइड्रो के बारे में जानना चाहते हो तो आप कमेंट ज़रूर करें, मैं उसके बारे में विस्तार से वीडियो बना करके दूंगा। गुजारिश करता हूं कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है, आपने अपने सवाल का जवाब मिल गया है तो एक बार भाई साहब लाइक ज़रूर कर दे और इसी प्रकार से आप वीडियो का आनंद एक बार कमेंट करके ज़रूर बताएं।